हेलो दोस्तों, हमारे YouTube channel First Sight Education पे आप सभी का स्वागत है। सबसे पहले तो भाई हमारे साथियों और विद्यार्थियों को भाई राम राम। दोस्तों आज की क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं HSSC previous year question paper series भाई। इसमें आपको हर रोज 20 से 25 क्वेश्चन प्रोवाइड किए जाएंगे जो कि Hssc के द्वारा पिछले एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। दोस्तों इससे आपका रिवीजन रहेगा और आपकी कंटिन्यूटी बनी रहेगी, और कंटिन्यूटी ही क्या है कि आपके सिलेक्शन का दूसरा नाम है। अगर आप कंटिन्यूटी या रेगुलरिटी छोड़ देंगे तो धीरे धीरे सब कुछ आप भूल जाएंगे और जब एग्जाम आएगा तो कुछ भी याद नहीं रहेगा, चाहे आपने कितनी भी मेहनत की हो, आप धीरे धीरे क्वेश्चन को भूल जाएंगे। इसलिए ये सीरीज आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें ज़्यादा टाइम हम नहीं लेंगे, आपकी 10 से 15 मिनट लगेंगी हर रोज़ और इसमें आपका रिवीजन चलता रहेगा भाई। ठीक है, कुछ नए पॉइंट होंगे वो भी ऐड करेंगे भाई। ठीक है भाई, इसके साथ में पैरेलल में जो हमारी Haryana gk की क्लासेज भी स्टार्ट हो चुकी हैं, जो आपकी Hssc के कॉमन एग्जाम के लिए। सबसे पहले हमने कॉमन एग्जाम के लिए भाई पंचायती राज की धाराएं, इसके साथ में भी लैंड रिकॉर्ड पटवारी और नहरी पटवारी का कॉमन सिलेबस करवाया, और उसके बाद अब Haryana gk और फिजिक्स के न्यूमेरिकल पैरेलल में चलेंगे भाई। सब चीज़ें पैरेलल में चलेंगी, आप टेंशन मत ले, आपको को कोई भी दिक्कत नहीं आएगी भाई। तो भाई सीरीज में हम direct point to point question करेंगे भाई, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे भाई। जो दोस्त नए आए हैं चैनल के ऊपर जाके सब भाई कंटेंट देख सकते हैं, इसके साथ में चैनल का सब्सक्रिप्शन चाहें तो कर भी सकते हैं, क्योंकि इससे आपको नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम मिलती रहेंगी और आपकी तैयारी कंटिन्यूटी, आपकी तैयारी में कंटिन्यूटी बनी रहेगी। चलो भाई आज की क्लास की शुरुआत करते हैं और पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं भाई। देखिए पहला क्वेश्चन क्या है कि भारत सरकार ने 23 अप्रैल 1966 को किसकी अध्यक्षता में विद्यमान राज्य पंजाब के विभाजन और नए राज्य हरियाणा की सीमाएं निर्धारित करने हेतु आयोग बनाया। यानी कि बात हो रही है भाई पंजाब के विभाजन की, यानी कि हरियाणा के गठन की। तो हरियाणा का जो गठन है कौन से आयोग से बनाया गया, कौन से आयोग से हुआ है? तो भाई एक तो हमें पता है कि भाई सीमा आयोग बनाया गया था भाई। सीमा आयोग में हुकम सिंह संसदीय समिति बनाई गई थी, उसमें क्या है कि एक आयोग का गठन किया गया था जिसे आप जानते हैं जेसी शाह आयोग। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, जेसी शाह आयोग हो जाएगा। और आपको याद रखना है कि जेसी शाह आयोग की कब बनाया गया था भाई, तो भाई इसमें आप याद रखेंगे जेसी शाह आयोग, जेसी शाह आयोग जो बना था वो 23 अप्रैल भाई। आंसर तो है भाई आपका जेसी शाह आयोग, लेकिन आप इसको याद रखेंगे 23 अप्रैल 1966 को जेसी शाह आयोग बनाया गया था भाई। ठीक है भाई, दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। स्वतंत्रता पूर्व हरियाणा और पंजाब उच्च न्यायालय कहां पे स्थित था? यानी कि स्वतंत्रता से पहले जब भारत स्वतंत्र नहीं हुआ था उससे पहले पंजाब और हरियाणा और क्या है हिमाचल प्रदेश का हाई कोर्ट कहां पे था भाई, तो ये पूछा गया है। तो कहां पे था भाई, लाहौर था भाई। कहां पे था भाई? दूसरे क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा लाहौर भाई।
लाहौर में पंजाब और का उच्च न्यायालय था भाई, और बाद में स्वतंत्रता के बाद शिमला आया भाई, और शिमला के बाद चंडीगढ़ आया भाई, याद रखें भाई, ठीक है। इसके बाद भाई क्षेत्रफल की दृष्टि से हरियाणा का सबसे ज्यादा जंगल वाला राज्य कौन सा है, यानी कि हरियाणा में सबसे ज्यादा वन कहाँ पे पाए जाते हैं ये पूछा गया है, तो बताने की जरूरत नहीं है कौन सा राज्य आ जाएगा भाई, पंचकुला आ जाएगा। तीसरे का क्या आ जाएगा भाई, पंचकुला। ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे दोस्तों, जो भी आंसर है पॉइंट टू पॉइंट आपको आंसर देने की कोशिश करेंगे भाई, ठीक है भाई। तो इसका क्या आ जाएगा भाई, पंचकुला आ जाएगा। और अगर पूछ लिया जाए जैसे सबसे कम वाला, यानी कि प्रतिशत के हिसाब से, प्रतिशत के हिसाब से सबसे कम वाला राज्य कौन सा हो जाएगा, तो भाई वो फतेहाबाद हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा, फतेहाबाद हो जाएगा जिला भाई, ठीक है। सबसे ज्यादा भाई प्रतिशत के हिसाब से लगा लो, चाहे किसी के हिसाब से लगा लो, पंचकुला होगा भाई। इसके बाद भाई सब भाई पीछे आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा चुके हैं भाई। हरियाणा के किस जिले में सबसे कम वर्षा प्राप्त होती है, हरियाणा में सबसे कम वर्षा कहाँ पे होती है, तो भाई ये भी आपका पॉइंट टू पॉइंट हो जाएगा भाई, सिरसा भाई, सिरसा में सबसे कम वर्षा होती है भाई, ठीक है भाई। इसके बाद भाई दो बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली विश्व की प्रथम और सबसे कम आयु की महिला कौन है भाई? दो बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाली वाली विश्व की प्रथम, विश्व की प्रथम और सबसे कम आयु की महिला कौन है भाई? संतोष यादव है भाई। कौन है भाई? संतोष यादव है। ज्यादा डिटेल में नहीं जा रहे, वैसे हमारा पढ़ाने का तरीका तो दोस्तों डिटेल में है, लेकिन अब क्या है कि ये क्वेश्चन की सीरीज है तो इसमें ज्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, आपको पॉइंट टू पॉइंट पढ़ाएंगे भाई, ठीक है भाई। तो ये क्लियर हो गया भाई। आगे बढ़ते हैं भाई। हरियाणा की पहली महिला राजनीतिज्ञ कौन थी जिन्होंने एक राज्यपाल के रूप में कार्य किया? कि हरियाणा की पहली राजनीतिक महिला पूछी गई है जिन्होंने एक राज्यपाल के रूप में भी कार्य किया है, तो भाई कौन है भाई? ये चंद्रावती है भाई। कौन है भाई? चंद्रावती है, चंद्रावती है भाई, ठीक है भाई। इसके बाद भाई जाट गजट कहां से निकलता है था भाई? जाट गजट कहां से निकलता था? तो भाई क्या होगा भाई इसका, यानी कि रोहतक से भाई। जाट गजट कहां से निकलता था भाई? रोहतक से निकलता था भाई, ठीक है भाई। इसके बाद भाई नाहर सिंह स्टेडियम हरियाणा के किस जिले में स्थित है? तो नाहर सिंह स्टेडियम पूछा गया है तो कहां पे होगा भाई? फरीदाबाद। अब भाई कुछ दोस्त ये सोच रहे होंगे कि सर ये क्वेश्चन तो हमें आते हैं, ये क्यों कराए जा रहे हैं? दोस्तों आपके Hssc के जो प्रीवियस ईयर पेपर हैं उनमें ऐसे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आपको ज़्यादा ना तो ज़्यादा डिटेल में जाना है ना कुछ करना है। क्या करना है कि जो जर्नल क्वेश्चन है सबसे पहले उन्हें पढ़ेंगे और फिर धीरे धीरे हम भी कराएंगे। ऐसी बात नहीं है कि आपको ये करा दिया कि यही एग्जाम में आएंगे, ऐसी बात नहीं है। पहले हम क्या है कि जो जर्नल क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आते ही रहते हैं वो क्वेश्चन बता रहे हैं जो पूछे जा चुके हैं भाई। इसके साथ में कुछ नए क्वेश्चन होंगे वो हम हर पेपर के साथ लेके आएंगे और उस पेपर से कैसे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं, डिफिकल्टी का लेवल भी आने वाले टाइम में आपको पता चल जाएगा भाई, ठीक है भाई। तो ज़्यादा ये हल्के में ना लें कि हम तो बिल्कुल इजी करा रहे हैं। आज आपको 20 में से 20 क्वेश्चन कराएंगे, 19 क्वेश्चन आपको आते मिलेंगे भाई, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, केवल रिवीजन है। फरीदाबाद आ जाएगा भाई, ठीक है। कर्णम कर्णम मल्लेश्वरी का किस खेल से संबंध है भाई? कर्णम मल्लेश्वरी भाई नाम भी ऐसा है, कहाँ से इसका भाई, किससे है? भारोत्तोलन भाई, भारोत्तोलन से संबंधित है भाई, खेल से है भाई। तो भारोत्तोलन से संबंधित किसका है भाई? कर्णम मल्लेश्वरी। कर्णम मल्लेश्वरी के बारे में भाई एक पॉइंट आप कमेंट सेक्शन में लिखें भाई। हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है भाई? हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार कौन सा है भाई? तो बताएं भाई कौन सा है भाई? भीम पुरस्कार भाई। भीम पुरस्कार क्या है भाई? हरियाणा का सर्वोच्च खेल पुरस्कार है भाई। आप इंडिया का बताएं भाई, भारत का सबसे मतलब सर्वोच्च खेल पुरस्कार इंडिया का कौन सा है? आप इंडिया का बताएंगे भाई, ठीक है। अनंगपुर बांध किस जिले में स्थित है भाई? अनंगपुर बांध किस जिले में स्थित है? तो भाई इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? फरीदाबाद भाई। क्या हो जाएगा भाई? फरीदाबाद। फरीदाबाद में क्या है? अनंगपुर बांध स्थित है भाई। इसके साथ में दोस्तों हरियाणा वीर व शहीदी दिवस, हरियाणा वीर व शहीदी दिवस कब मनाया जाता है? कब मनाया जाता है? तो भाई कितना आ जाएगा भाई? तेईस सितंबर। अब कमेंट सेक्शन में आप बताएंगे क्योंकि बिल्कुल इजी क्वेश्चन है। तेईस सितंबर को भाई हरियाणा वीर व शहीदी दिवस मनाया जाता है। आप कमेंट सेक्शन में ये बताएंगे कि भाई ये किसकी याद में मनाया जाता है, ये किसकी याद में मनाया जाता है वीर व शहीदी दिवस, आप कमेंट सेक्शन में बताएं भाई, ठीक है। हरियाणा के किस जिले में सर्वाधिक सात विधानसभा क्षेत्र है? यानी कि हरियाणा में सबसे ज्यादा विधानसभा क्षेत्र कौन से जिले में है भाई? तो इसका सीधा सीधा आंसर हो जाएगा हिसार भाई। कहां पे होंगे भाई? हिसार हैं। और कितने हैं भाई? सात हैं भाई। कितने हैं भाई? सात हैं भाई, ठीक है। हरियाणा में लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है? दोस्तों राजनीति के ऊपर हरियाणा के मुख्यमंत्री और हरियाणा के गठन के बारे में जितने भी क्वेश्चन हैं उनकी वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा भाई, वो बिल्कुल डिटेल में आपको पढ़ाई गई है, वहां जाके आप चेक कर सकते हैं। दो क्लासेज आपको वहां पे अवेलेबल मिलेंगी, धीरे धीरे क्लासेज चल रही हैं भाई, ठीक है। तो भाई लौह पुरुष के नाम से किसे जाना जाता है भाई? तो आपको बताने की जरूरत नहीं है, बंसीलाल भाई, बंसीलाल को जाना जाता है। जननायक के रूप में किसे जाना जाता है? चौधरी देवीलाल को जाना जाता है भाई। जननायक किंग मेकर कौन है भाई? चौधरी देवीलाल हैं। तो सब हमने कल कराए हैं भाई ये क्वेश्चन, ठीक है। हरियाणा केंद्रीय विश्वविद्यालय कहाँ पे स्थित है भाई? सेंट्रल यूनिवर्सिटी भाई हरियाणा में कहाँ पे है भाई, ये पूछा गया है। तो महेंद्रगढ़ में है, जंतपाली में भाई। कहाँ पे है भाई? महेंद्रगढ़ में जंतपाली है भाई, जंतपाली महेंद्रगढ़ भाई, महेंद्रगढ़ में है भाई, ठीक है भाई। इसके बाद हरियाणा में भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना किस वर्ष हुई? हरियाणा में भिवानी टेक्सटाइल मिल मिल की स्थापना किस वर्ष हुई? तो भाई भिवानी टेक्सटाइल मिल की जो स्थापना है उन्नीस सौ सैंतीस में हुई भाई। कब हुई भाई? उन्नीस सौ सैंतीस में हुई थी भाई। देखें भाई ये इसके बाद वही आगे की तरफ बढ़ते हैं। इसके बाद है विभाजन के बाद पंजाब का पूर्वी न्यायालय कहाँ पे स्थापित किया गया? पहले कहाँ पे था भाई? पहले था लाहौर। विभाजन से पहले पंजाब क्या था? कंप्लीट पंजाब था। फिर क्या हुआ? पश्चिमी पंजाब, फिर पूर्वी पंजाब भाई। पश्चिमी पंजाब लाहौर किस में पड़ता है? पश्चिमी पंजाब में था भाई। तो इसलिए क्या हुआ कि भाई वहां से हाई कोर्ट को उठाना था भाई, उठा के कहाँ पे लेके आए? शिमला लेके आए भाई। तो सीधा सीधा उत्तर क्या हो जाएगा भाई? शिमला हो जाएगा भाई। तो भाई आजादी के बाद यानी कि पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट कहाँ पे आ गया भाई? कहाँ पे आया भाई? तो भाई शिमला उसको लाया गया भाई। उन्नीस सौ उनहत्तर में हरियाणा विश्व ना हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना कहाँ की गई थी भाई? हरियाणा उन्नीस सौ उनहत्तर में जब हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड की स्थापना हुई तो पहले तो बता दिया भाई इन्होंने उन्नीस सौ उनहत्तर में हुई भाई, तो हुई कहाँ पे थी भाई? तो चंडीगढ़ थी भाई। अब भाई चंडीगढ़ से अब आप, आप ये बताएंगे कि हरियाणा विद्यालय शिक्षा बोर्ड चंडीगढ़ से भिवानी कब आया था भाई, कब आया था ये आप लोगों को बताना है भाई, ठीक है। प्रसिद्ध व्यक्ति यशपाल शर्मा का संबंध कहाँ से है भाई? कहाँ से नहीं मतलब कौन से फील्ड से है भाई? तो यशपाल शर्मा का जो संबंध है वो सिनेमा से है भाई, सिनेमा से है। कहाँ से है भाई? सिनेमा से है। इसके साथ में भाई बुनकरों का शहर के रूप में किसे जाना जाता है? बुनकरों का शहर के रूप में किसे जाना जाता है? पानीपत भाई। किसको जाना जाता है भाई? पानीपत को बुनकरों का शहर के नाम से जाना जाता है भाई। तो ये बीस क्वेश्चन थे भाई, जल्दी जल्दी हमने यानी कि इनको क्लियर किया है भाई, ठीक है भाई। सबसे पहला कि पंजाब और हरियाणा का जो विभाजन हुआ था वो किस कौन से था? जेसी शाह आयोग के था। पहले पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट यानी कि आज़ादी से पहले कहाँ था भाई? लाहौर में था भाई। सबसे ज़्यादा यानी कि वन कहाँ पे पाए जाते हैं? पंचकुला में पाए जाते हैं। सबसे कम वर्षा कहाँ पे होती है? सिरसा में होती है। दो बार माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई करने वाली सबसे कम विश्व की प्रथम और यानी कि सबसे कम उम्र में कौन थी भाई? संतोष यादव थी। और राजनीतिज्ञ थी जिन्होंने राज राज्यपाल के रूप में कार्य किया कौन थी भाई? चंद्रावती थी। जाट गजट कहाँ से निकला भाई? रोहतक से निकलता है भाई। इसके बाद भाई अनंगपुर बांध कहाँ पे है भाई? फरीदाबाद में है। भारोत्तोलन यानी कि कर्णम मल्लेश्वरी की बात हुई है। भीम पुरस्कार सबसे यानी कि हरियाणा का खेल में सबसे बड़ा पुरस्कार भीम पुरस्कार है। फरीदाबाद दो बार आ चुके हैं भाई फरीदाबाद। पहला क्वेश्चन क्या था भाई फरीदाबाद? नाहर सिंह स्टेडियम था भाई, नाहर सिंह स्टेडियम फरीदाबाद में है और अनंगपुर बांध भी फरीदाबाद में है। वीर व शहीदी दिवस तेईस सितंबर को भाई। सबसे ज्यादा यानी कि विधानसभा की सीटें, सीटें कहाँ पे हैं भाई? सात हैं, हिसार में है। बंसीलाल लौह पुरुष के नाम से जाना जाता है। महेंद्रगढ़, महेंद्रगढ़ में क्या था भाई? यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी थी भाई। भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ सैंतीस में। पंजाब और हरियाणा हाई कोर्ट यानी कि आज़ादी के बाद कहाँ पे लाया गया भाई? शिमला में। चंडीगढ़, चंडीगढ़ में क्या हुआ था? हरियाणा शिक्षा बोर्ड, हरियाणा शिक्षा बोर्ड की यानी कि स्थापना चंडीगढ़ में कब हुई थी भाई? तो उन्नीस सौ उनहत्तर में भाई, सीधा याद रख लें भाई। सिनेमा यशपाल शर्मा का किससे संबंध है भाई? सिनेमा से है। और बुनकरों का शहर पानीपत को कहा जाता है। ये क्वेश्चन थे भाई, ठीक है भाई। इसी तरीके से दोस्तों आप लोगों को भाई HSSC प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज मिलेगी। आज तो हमने बिल्कुल जर्नल किया है कि जर्नल क्वेश्चन बीस लेके आए। अब अगली क्लास से क्या होगा कि आप लोगों को स्पेशल पेपर डिफाइन किया जाएगा कि भाई ये हरियाणा पुलिस का उस दिन पेपर हुआ था, ये हरियाणा पुलिस का अलग से पेपर हुआ था, इसके बाद यानी कि ग्राम सचिव का पेपर हुआ था, कांस्टेबल का पेपर हुआ था, सब पेपर के साथ में उनमें जितने भी जो बीस से पच्चीस क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सबको लेके आएंगे। एक महीने तक सीरीज चलेगी भाई। और इसके साथ में Haryana gk और यानी कि फिजिक्स की सब क्लासेस चलेंगी। जो दोस्त नए आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले भाई, इससे और अपनी कंटिन्यूटी रखे भाई। पहले दिन से हम कह रहे हैं कंटिन्यूटी रखें, पेपर जब भी हो, हम ये नहीं कह रहे कि वैसे तो दिन में आपको चार पांच डेट बता दी जाती है कहीं कहीं कि इस दिन पेपर होगा, आ गई डेट, क्योंकि लोगों को कुछ काम नहीं है, ठीक है। इसलिए आप अपने पढ़ाई के ऊपर ध्यान दें भाई और सोशल मीडिया को ज़्यादा यानी कि फॉलो ना करें भाई, ठीक है। फेसबुक व्हाट्सएप को छोड़ें भाई कुछ दिन के लिए और तैयारी करते रहें, बाद में चला लेना भाई, ठीक है। चलो भाई अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।